गुजरात की बहुत सारी डिशेस फेमस है, जैसे कि handvo, खाखरा, फाफड़ा, ढोकला। तो आज हम बनाएँगे handvo. तो handvo हम एकदम ट्रेडिशनल तरीके से बनाएँगे। तो handvo बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है handvo का कुकर। handvo का कुकर आपने नहीं देखा है तो कुछ इस तरह का होता है। इसके नीचे एक स्टैंड होता है, उसके अंदर हमें रेत भरनी होती है। तो ये रेत मैंने भर ली है, मैं यही रेत को बार बार यूज़ करती हूँ। तो इसके अंदर अब हम पानी डालेंगे। पानी से रेत को अच्छे से भिगो लेंगे और जो एक्स्ट्रा पानी है उसे हम निकाल लेंगे। और इस तरह रेत को अच्छे से भिगो के हमें उसे रख देना है गर्म होने के लिए। ये जो स्टैंड है उसे हमें एकदम मिडल में रखना होगा और गैस की फ्लेम को हम ऑन कर देंगे। रेत को हमें थोड़ा गर्म होने देना पड़ेगा, उसके अंदर जो एक्स्ट्रा पानी है उसे हमें जला लेना है। तब तक हम ये जो कुकर है उसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो कुकर को एकदम बराबर से ऑयल से ग्रीस कर लेना है ताकि हमारा जो handvo है इसमें बिल्कुल भी चिपके नहीं। और अब इस कुकर का ढक्कन मैंने लगा दिया है और रख दिया है साइड में। और देखिए हमारे handvo का बैटर एकदम फर्मेंट होके रेडी हो चुका है। ये बैटर को बनाने के लिए मैंने लिया था दो कप चावल, एक कप चने की दाल, आधा कप उड़द की दाल और आधा कप पोहा। पोहा को मैंने भिगो के रख दिया था दस से पंद्रह मिनट के लिए। और जो चावल और दाल है उन्हें हमें चार से पाँच घंटे के लिए भिगो के रखना है। और सबको मिक्सचर जार में मैंने क्रश कर लिया है दही के साथ। आपके पास छाछ है तो आप छाछ से भी उसे ग्राइंड कर सकते हो। और ये देखिए इतना दरदरा हमारा बैटर होना चाहिए और इतना थिक होना चाहिए। बैटर को हमें बहुत पतला नहीं करना है। दही या फिर छाछ कुछ भी आप यूज़ कर रहे हो थोड़ा थोड़ा ऐड करें और उसे ग्राइंड करें। अगर आप दही ऐड कर रहे हो तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हो और इतना थिक बैटर हमें बनाना है। सर्दियाँ चल रही हैं तो मैंने रात को ही सब भिगो के रात को ही क्रश करके रख दिया था। तो सुबह में मेरा ये जो बैटर है अच्छे से फर्मेंट होके रेडी हो गया था। और अब मैंने ले ली है लौकी, तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ की लौकी ली है और उसे कद्दूकस कर लिया है। लौकी जल्दी से काली पड़ जाती है तो पहले लौकी को कद्दूकस करके तुरंत ही इस बैटर में डाल दें और अच्छे से मिक्स कर लें। लौकी अगर काली पड़ जाएगी तो हमारा बैटर का कलर भी थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक गाजर और गाजर को भी मैंने कद्दूकस कर लिया है और ये मिक्सचर के अंदर ऐड कर लिया है। यहाँ पे आप अपने पसंद की कोई भी सब्जियाँ डाल सकते हो। पत्ता गोभी हो गई, बीन्स हो गए, कुछ भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो। इसे इस तरह कद्दूकस करके या फिर छोटे छोटे पीसेस में कट करके इसके अंदर ऐड कर देना है। अब यहाँ पे मैंने ली है धनिया पत्ती, उसे मैंने काट के डाल दिया है इसके अंदर। और यहाँ पे मैंने ले ली है मिर्ची और अदरक। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच मिर्ची ली है और एक टुकड़ा अदरक का लिया है, उसे मैं कूट लूँगी। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप मिर्ची ज़्यादा और कम भी कर सकते हो। और अब इसके अंदर मैंने डाला है एक चम्मच नमक और उसे अच्छे से कूट लिया है। नमक डालने से ये अच्छे से कूट जाएगा।
और अब ये जो बैटर है उसके अंदर डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, तीन से चार चम्मच गुड़। अगर आपको मीठा नहीं पसंद है तो आप गुड़ को स्किप भी कर सकते हो। और अब ये सब डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए हमारा बैटर ऑलमोस्ट रेडी है। और अब इसके अंदर हम तड़का लगाएँगे। तो एक पतीली मैंने ले ली है, थोड़ी सी बड़ी साइज़ की लेंगे। और उसके अंदर डालेंगे चार बड़े चम्मच तेल। तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए, फिर इसके अंदर डालेंगे राई। राई हमें यहाँ पे एक चम्मच लेनी है और ज़ीरा यहाँ पे आधा चम्मच। ज़ीरा और राई अच्छे से फूट जाए, फिर इसके अंदर डाल देंगे अदरक मिर्च का पेस्ट और इसको हमें अच्छे से पका लेना है। एक दो मिनट हमें उसे पका लेना है। एक दो मिनट के बाद उसके अंदर मैंने डाला है आधी कटोरी भर के मूंगफली। तो मूंगफली को भी हमें अच्छे से सौटे कर लेना है। मूंगफली जब तक क्रिस्पी ना हो जाए तब तक हम उसे पकाएँगे तो दो से तीन मिनट में अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी। और अब उसके अंदर डालेंगे आधी कटोरी भर के काजू। तो काजू को यहाँ पे मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और काजू को भी गोल्डन ब्राउन होने तक हमें पकाना है। और अब उसके अंदर डाला है मैंने एक कटोरी भर के हरा लहसुन। हरा लहसुन को भी हम अच्छे से पका लेंगे, दो से तीन मिनट तक उसे अच्छे से पकने देंगे। और फिर मैंने ऐड किया है इसके अंदर एक चम्मच भर के हल्दी। हल्दी डालने से ये देखिए कलर कितना बढ़िया आ गया है। हल्दी डालने के बाद आधा मिनट उसे पकाना है और फिर गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। और ये जो मिक्सचर हमने रेडी किया है, जो तड़का बनाया है, वो सारा हम बैटर के अंदर डाल देंगे और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हल्दी डालने से इसका कलर कितना बढ़िया आया है। सारा बैटर अच्छे से मिक्स हो गया है और अब इसके अंदर डालेंगे एक पाउच इनो। अगर आपके पास इनो नहीं है, इनो नहीं डालना है तो आप इसके अंदर बेकिंग सोडा भी डाल सकते हो। आधा चम्मच हमें बेकिंग सोडा लेना है और दो से तीन ड्रॉप नींबू के उसके ऊपर निचोड़ देने हैं। तो ये जो बेकिंग सोडा है अच्छे से फर्मेंट हो जाएगा और इनो जैसा ही काम करेगा। तो यहाँ पे मैंने इनो डालने के बाद बैटर को एकदम हल्के हाथों से मिक्स कर लिया है और अब ये जो हमारा कुकर है वो भी अच्छे से गर्म हो चुका है, प्री हीट हो चुका है, तो इसके अंदर सारा बैटर डाल देंगे। और अब कुकर को इस तरह हिला लेना है ताकि जो बैटर है सारे कुकर में अच्छे से फैल जाए। अब इसके ऊपर एक और तड़का लगाएँगे। तो तड़का लगाने के लिए फिर से हमने ले ली है वही पतीली। वही पतीली यूज़ करेंगे क्योंकि बाद में हमें ही बर्तन धोने हैं तो ज़्यादा बर्तन नहीं बिगाड़ेंगे। पतीली में मैंने दो चम्मच जितना तेल ले लिया है और यहाँ पे मैंने ले लिए मसाले। तो खड़े मसाले में हम लेंगे लाल सूखी मिर्च और तेज पत्ता। तो दो लाल सूखी मिर्च, दो तेज पत्ता और पाँच से छः मैंने कड़ी पत्ते लिए हैं। तेल अच्छे से गर्म हो जाए फिर उसके अंदर डालेंगे दो चम्मच तिल। तिल अच्छे से फूट जाए फिर उसके अंदर डाल देंगे ये मसाले जो हमने अभी निकाल के रखे हैं। और अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और डालेंगे एक चम्मच लाल सूखी मिर्च। लाल सूखी मिर्च डालने के बाद तुरंत इसको हमें जो बैटर है उसके ऊपर डाल देना है। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है और जो लाल मिर्च हमने तड़के में डाली है उसकी वजह से इसका फ्लेवर भी बहुत ही बढ़िया आएगा। और अब थोड़े से तिल ऊपर से और डाल देंगे ताकि जो जगह खाली है वो भी भर जाए। और अब ढक्कन लगा के गैस की फ्लेम को एकदम लो करके एक घंटे के लिए हमें इसे छोड़ देना है। एक घंटे तक हम उसे नहीं खोलेंगे। एक घंटे के बाद हम चेक करेंगे कि वो कितना पका है।
और अब हम बना लेते हैं लहसुन की चटनी। लहसुन की चटनी बनाने के लिए यहाँ पे चाहिए हमें लहसुन। तो यहाँ पे मैंने सूखा लहसुन लिया है। यहाँ पे हमें बहुत सारा लहसुन चाहिए और लहसुन को छील लेंगे। ये चटनी जो मैं बना रही हूँ वो टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगती है। आप किसी भी स्नैक्स के साथ इसे एंजॉय कर सकते हो। आप ज़्यादा बना लोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। फ्रिज में आराम से एक हफ़्ते तक ये चटनी ऐसी की ऐसी ही रहती है। तो चलिए लहसुन को मैंने छील लिया है और अब करते हैं लहसुन की चटनी की तैयारी। तो यहाँ पे मैंने फिर से वही पतीली ले ली है और उसके अंदर ले लिया है दो चम्मच भर के घी। और घी थोड़ा सा गर्म हो जाए फिर उसके अंदर डाल देंगे सारा लहसुन और उसे मीडियम फ्लेम पे हमें पकाना है। तो लहसुन को हमें मीडियम फ्लेम पे जब तक वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हमें उसे पकाना है। दो से तीन मिनट में लहसुन अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। तो ये देखिए लहसुन अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। गैस की फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दी है और ये जो लहसुन और घी है वो सारा हम एक जार में ले लेंगे। लहसुन को हमने घी में सौटे किया है तो उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। अब उसके अंदर डालेंगे दो से तीन चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नमक, एक चम्मच नींबू का रस और एक चम्मच पानी और इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। एक बार ग्राइंड करके फिर से थोड़ा सा पानी ऐड करके फिर से दोबारा हमें उसे ग्राइंड करना है। तो इस तरह थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हमें उसे ग्राइंड करना है। जितनी थिकनेस वाली चटनी हमें चाहिए उतनी थिकनेस वाली हम बना सकते हैं। जितनी तीखी चाहिए उतनी तीखी भी बना सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने उसे ग्राइंड कर लिया है अच्छे से। मुझे जितनी थिकनेस चाहिए उतनी थिकनेस आ गई है। तो इस तरह आप इजीली ये चटनी बना सकते हो और एनी टाइम एंजॉय कर सकते हो। तो ये टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगती है। तो ये देखिए देखने में कितनी बढ़िया लग रही है और खाने में तो टेस्टी है ही। तो ये चटनी हमारी लहसुन की एकदम रेडी है और एक घंटा हो चुका है। तो अब हम चेक कर लेते हैं handvo. तो ये देखिए handvo भी ऑलमोस्ट रेडी है। तो साइड्स में से थोड़ा सा ये handvo निकाल के हमें चेक करना है, टेस्ट करना है। जो दांत में चिपकेगा तो हमें उसे 10 मिनट और रख देना है एकदम लो फ्लेम पे। और अगर नहीं चिप चिपकता है तो समझिए हमारा handvo एकदम रेडी है। तो मुझे थोड़ा कच्चा लग रहा था तो मैंने 10 मिनट के लिए छोड़ दिया था। 10 मिनट के बाद गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और ये कुकर को हमें 15 से 20 मिनट ठंडे होने देना है। गरम कुकर में से हम ये जो handvo निकालेंगे तो एकदम परफेक्टली नहीं निकलेगा, एकदम ठंडा होगा तो अच्छे से निकलेगा। तो 15 से 20 मिनट या फिर आधा घंटा के लिए उसे छोड़ दे और फिर हांडवे को निकाले। तो ये देखिए आधा घंटा हो चुका है और मैं इसे निकाल रही हूँ। तो एकदम बढ़िया से पीसेस निकल के बाहर आ जाएँगे। ये जो पहला पीस है उसे निकालने में थोड़ी सी दिक्कत आएगी, बाकी सारे पीसेस अच्छे से निकल जाएँगे। आप इस हांडवे को ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कभी भी खा सकते हो। ये दूसरे दिन सुबह मॉर्निंग में बहुत ही बढ़िया लगता है, तो मुझे तो चाय के साथ ये बहुत ही पसंद है। तो यहाँ पे मैंने इसे परोस दिया है लहसुन की चटनी और तेल के साथ। ये तेल के साथ भी बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।